राजस्थान की दौसा लोकसभा सीट पर चुनावी दंगल चरम पर है। 19 अप्रैल को यहां वोटिंग है। आमने सामने हैं मुरारी और कन्हैया। जीत के लिए दोनों ने पूरी ताकत झोंक दी है। गांव ढाणियों तक दोनों नेता वोट मांगने जा रहे हैं। यह सीट राजस्थान की हॉट सीट्स में से एक है। दौसा लोकसभा परंपरागत रूप से कांग्रेस का गढ़ रही है। हालांकि दो बार से यहां से BJP जीत रही है। इस बार मुकाबला कांटे का होने का अनुमान है, इसलिए BJP ने यहां से अपनी सिटिंग एमपी जसकौर मीणा का टिकट काटकर कन्हैयालाल मीणा को चुनाव मैदान में उतारा है। कन्हैयालाल मीणा और मुरारीलाल मीणा दोनों चार बार के विधायक हैं। दोनों पहली बार लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं। दौसा लोकसभा में दौसा के साथ ही जयपुर और अलवर जिले की आठ विधानसभा सीटें आती है। मौजूदा वक्त में पाँच पर BJP का और तीन पर कांग्रेस का कब्जा है। दौसा लोकसभा सीट पर लंबे अरसे तक पायलट परिवार का कब्जा रहा है। कांग्रेस के दिग्गज और दिवंगत नेता राजेश पायलट यहां से सांसद रहे हैं। उनकी पत्नी रमा पायलट भी यहां से सांसद चुनी जा चुकी हैं। इसके अलावा खुद sachin pilot 2004 में यहां से सबसे कम उम्र के सांसद चुने जा चुके हैं। दौसा लोकसभा सीट पर अब एसटी के लिए आरक्षित सीट है। ये मीणा बाहुल्य क्षेत्र है और दो बार से BJP यहां से जीत का परचम लहरा रही है। दौसा लोकसभा सीट पर सीधे सीधे sachin pilot की प्रतिष्ठा इस बार जुड़ी हुई है। पायलट ने यही वजह है कि पूरी ताकत मुरारीलाल मीणा को जिताने में झोंक दी है। पायलट के साथ ही पूर्व सीएम अशोक गहलोत और तमाम स्थानीय कांग्रेसी नेताओं ने मोर्चा संभाल लिया है। लेकिन BJP भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही है। पहले चर्चा थी कि BJP ने कन्हैयालाल मीणा जैसे कमजोर कैंडिडेट को चुनाव मैदान में क्यों उतारा, लेकिन पीएम मोदी के रोड शो के बाद यह तस्वीर पूरी तरह बदल चुकी है। कन्हैयालाल मीणा के चुनाव प्रचार में BJP ने पूरी ताकत, पूरा दमखम झोंक दिया है। दौसा में करीब 19 लाख मतदाता हैं। मीणा मतदाता सबसे ज़्यादा है, करीब सात लाख। अनुसूचित जाति और ब्राह्मण मतदाता करीब चार चार लाख हैं। फिर गुर्जर और माली भी ढाई ढाई लाख हैं। दौसा में गुर्जर और सैनी समाज है, वो तय करता है कि लोकसभा में कौन जाएगा। मुद्दों की बात करें तो यहाँ पानी का मुद्दा सबसे ज़्यादा हॉट है। यहाँ के लोगों का मानना है कि पानी की समस्या के चलते क्षेत्र का विकास नहीं हो पा रहा। राजधानी जयपुर के करीब होने के चलते यहाँ के जो बाशिंदे हैं धीरे धीरे जयपुर की ओर पलायन कर रहे हैं। पानी के अलावा लोग यहाँ पर लंबे अरसे से दौसा को मेट्रो से जोड़ने की मांग करते रहे हैं। कन्हैयालाल मीणा दौसा की जनता को भरोसा दिला रहे हैं कि उनकी मांगें पूरी करने के लिए उनके पास मोदी प्लेटफॉर्म है, डबल इंजन की सरकार है। दूसरी ओर मुरारीलाल मीणा का कहना है कि जनता विकास को वोट देगी। मुरारीलाल मीणा के मुताबिक डबल इंजन सरकार होते ही राजस्थान में जन कल्याणकारी योजनाओं को बंद कर दिया गया, किसानों के खाद किट बंद कर दिए गए, पेंशन योजना बंदी कर दी गई और अब युवा और किसानों में इसका आक्रोश है और ये चुनाव में इसका बदला जरूर लेंगे।
दौसा में कांग्रेस BJP को कड़ी टक्कर देती नजर आ रही है। दूसरी ओर कन्हैयालाल मीणा को दौसा लोकसभा से टिकट दिए जाने से नाराज किरोड़ीलाल मीणा को भी मना लिया गया है। वे भी अब कन्हैयालाल मीणा के प्रचार प्रसार में जोर लगा रहे हैं, साथ ही मुरारीलाल मीणा पर जमकर कटाक्ष भी कर रहे हैं। तो दौसा के दंगल में किसके दांव चलेंगे यह चार जून के बाद ही साफ हो पाएगा, लेकिन हमारी अपील है उन्नीस अप्रैल को वोट डालने जरूर जाएं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।